फ्रूगल इंजिनेरिंग का कमाल दिखाते हुए रेनो ने बाजार में उतारी क्विट क्या किया क्विट ने ये आप और हम अच्छी तरह जानते हैं मारूती सुजूकी का जो में फोटे होता था वॉल्यूम कार्स एंट्री लेवल कार्स उस मार्केट में रेनो ने एंट्री करी और अच्छा खासा वॉल्यूम जनरेट किया है नए वन लीटर क्विट में भी डिजाइन से बिल्कुल छेड़ चाड नहीं की गई जो दो बेहद हलके बदलाव दिखे वो है रेर व्यू मिरर पर सिल्वर पेंट का इस्तिमाल और साइट प्रोफाइल पर एक लीटर की चेकर्ड स्रिप बैजिंग वन लीटर क्विट के वर्ल टॉप एंट्रिम यानि की आर एक्स्टी और आर एक्स्टी ऑप्शन में मिलेगी न्यू डूल टोन सीट के अलावा इंटीर्स में भी किसी तरह का खास बदलाव नहीं किया गया तीन सबसे इंपॉर्टन बात पहले ही आपको बता देते हैं 67 वी एच्प की पावर है जो कि ये रहनौ का जो ये निया एक लीटर का इंजन है वो प्रेड्यूस करता है और 91 एनम का टॉक सब्सक्राइब किया गया है और इस फिकर्स में जो बदलाव किया गया है वो जो पहला इंजन था 800 CC वाला उसी इंजन में बदलाव किया गया है बोर और स्ट्रोक दोनों ही चीजों में तब्दिलियां की गई है जिससे की 200 CC की जो एडिशनल कैपासिटी है जिसको बनाया अर्विवर्स को एक और खुशकवरी देता हूं कि एक लिटर की इंजन के बाद रहनों रूपने वाला नहीं है को एक और तबदिली देखने को मेलेगी और बहुत अच्छी हो सकती है वो तबदिली वो यह है कि कुछी महिनें में आपको को पुट का एम्टी वर्जिन भी कि देखने को मिलेगा है वे खुशी मिलती है और बहुत अच्छा भी लगता है जब हम देखते हैं कि कोई यूरोपियर मैनुफाक्ट्रर मेक इंडिया को इस शिदत से प्रमोट कर रहा है